नमस्कार दोस्तों, NR STUDY में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे, हमने जो पहली क्लास थी उसके अंदर हमने ये ट्रिक वगैरह हमने जान ली थी कि ये ट्रिक क्या होती है, इसके बारे में हमने पहचान लिया था कि ये ट्रिक क्या होती है। तो ये भी हमने जान लिया था कि दालें, दालों का जो जो दालें है ये किस कुल की है, लेगुमिनोसी कुल की है, और भारत के अंदर इसका क्या कौन सा स्थान है, पहला स्थान है। तो आज और साथ ही हमने इसकी ट्रिक भी जान ली थी। कौन सी ट्रिक थी कि चना सा अरे नस मूंगा एड़ा का ही शोभा लाई। तो इसके बारे में हमने जान लिया था कि चना का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, साइसर एराइटिनम। और साथ ही अरे यानी अरहर, अरहर का वैज्ञानिक नाम क्या है, नस यानी केजेनस केजन, केजेनस केजन, ये क्या था, ये इसका अरहर का वैज्ञानिक नाम था। साथ में मूंगे का भी जान लिया था। इस प्रकार हमने ये लगभग ट्रिक वगैरह ये हमने कर ली थी। अब बात करते हैं, हम आगे चलते हैं, इसके बारे में जान लेते हैं और जानने के बाद चलेंगे हम आगे। तो आगे चलते हैं, हम कहाँ से शुरू करते हैं, हाँ फल भी हो गए थे हमारे, और साथ में हम थे मक्का हो गया था, बाजरे पर थे। तो आज शुरू करते हैं बाजरे से लेकर। तो पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, और साथ ही बेल आइकन का बटन है वो जरूर दबाए। तो दोस्तों चलते हैं बाजरे के बारे में। तो हम पढ़ते हैं बाजरा, गरीब का अनाज बाजरा, और बाजरे का वैज्ञानिक नाम है पेनिसिटम टाइफाइडिस। पेनिसिटम टाइफाइडिस किसका वैज्ञानिक नाम है, बाजरे का वैज्ञानिक नाम है। और गरीब का अनाज कौन सा है, बाजरा है। साथ ही बाजरा जो बाजरा फसल है वो किसकी है, वो खरीफ की फसल है। किसकी है, खरीफ की फसल है। और इसी बाजरे को हम मोटा गोनिया अनाज कहते हैं, मोटा गोनिया अनाज कहते हैं। क्या कहते हैं, मोटा गोनिया अनाज। अब चलते हैं आगे। ये हो गए आपके, ये तो सारे हो गए आपके बाजरे हो गए। बाजरे के बाद चलते हैं दालों की ओर। किसकी ओर, दालों की ओर। ये आ गई आपकी दालें। तो दालें, दालें किस कुल में है, हमने पहले हमने पढ़ लिया था ऊपर कि दालें है लेग्यूमिनेसी कुल में। दालों से हमें सर्वाधिक प्रोटीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, प्रोटीन। क्या प्राप्त होता है, प्रोटीन। और सबसे अधिक प्रोटीन प्राप्त होता है हमें सोयाबीन से। किससे, सोयाबीन से। पता चल गया ना, सोयाबीन, सोयाबीन से हमें प्राप्त होता है। आगे चलते हैं, चने का हमने अभी वैज्ञानिक नाम पढ़ लिया था साइसर एराइटिनम, वो हमने, ये एक रबी की फसल है। साथ में विश्व के अंदर भारत का पहला स्थान है किसमें, चने में। किसमें, चने में। फिर हमने अरहर का वैज्ञानिक नाम पढ़ लिया था केजेनस केजन, ये हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। मटर का वैज्ञानिक नाम पढ़ लिया था पाइसम सेटाइवम। क्या पढ़ लिया था, पाइसम सेटाइवम। आगे चलते हैं मूंगफली। तो मूंगफली, मूंगफली का वैज्ञानिक नाम क्या है, एरेकिस हाइपोजिया। मूंगफली का वैज्ञानिक नाम क्या है, एरेकिस हाइपोजिया। कौन सा जिया? हाइपोजिया। टिंकू जिया सुना होगा ना, टिंकू जिया। तो इसी प्रकार मूंगफली कौन ले गया? टिंकू जिया। तो एरेकिस हाइपोजिया, ये किसका वैज्ञानिक नाम है? मूंगफली का वैज्ञानिक नाम है। ध्यान रखना, भारत के अंदर यानी जो भारत है वो विश्व में मूंगफली उत्पादन में पहला स्थान रखता है। कौन सा स्थान रखता है? पहला। विश्व में उत्पादन की दृष्टि से मूंगफली में पहला स्थान भारत का आता है, हमारे इंडिया का आता है। किसका आता है? इंडिया का। आगे चलते हैं सोयाबीन। मैंने कहा था सर्वाधिक जो प्रोटीन होती है ना वो सोयाबीन में होती है। सबसे ज्यादा प्रोटीन का स्रोत सोयाबीन है। और सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम है ग्लाइसिन मैक्स। कौन सी मैक्स? Glycine max. किसका वैज्ञानिक नाम है? यह है सोयाबीन का। किसका वैज्ञानिक नाम है? शोभा आई। आप मैंने बताया था ना शोभा आई, तो शोभा आई तो शोभा कहाँ से आई? ये सोयाबीन लेकर आई और ग्लाइसिन इसका वैज्ञानिक नाम है ग्लाइसिन मैक्स। चलते हैं आगे। अब चलते हैं दोस्तों पेय पदार्थों की ओर। किसकी ओर? पेय पदार्थों की ओर। अब चलते हैं चाय। चाय तो सभी पीते होंगे। चाय का वैज्ञानिक नाम है कामेलिया साइनेसिस। क्या वैज्ञानिक नाम है? कामेलिया साइनेसिस। किसका वैज्ञानिक नाम है? चाय का वैज्ञानिक नाम है। किसका वैज्ञानिक नाम है? चाय का वैज्ञानिक नाम कौन सा है? कामेलिया साइनेसिस। चलो आगे चलते हैं। अब है पौधे की पत्तियों से, जो पौधे की पत्तियों से प्राप्त होती है, क्या प्राप्त होती है? पौधे की पत्तियों से चाय प्राप्त होती है। अब अगर पूछ ले कि चाय कैसे प्राप्त होती है, तो पौधे की जो बड़े बड़े बागान होते हैं चाय के, केरल साइड वगैरह उधर बड़े बड़े बागान है, तो वहां से क्या प्राप्त होती है? चाय, चाय की पत्तियां होती है, उससे चाय बनती है। अब चलते हैं आगे, कॉफी। क्या? कॉफी। तो कॉफी का वैज्ञानिक नाम क्या है? काफिया अरेबिका। कॉफी का वैज्ञानिक नाम क्या है? काफिया अरेबिका। एक बार वापस देख ले, क्या है कॉफी का वैज्ञानिक नाम? काफिया अरेबिका। क्या है? काफिया अरेबिका। अब चलते हैं आगे। जो कॉफी है, कॉफी कैसे प्राप्त होती है? पौधे के जो भुने हुए बीज होते हैं, ये बीजों से प्राप्त होती है कॉफी। जो कॉफी प्राप्त होती है पौधे के बीज को भूनकर कॉफी प्राप्त की जाती है। कहीं कहीं एडवर्टाइज देखी होगी आपने, जो विज्ञापन आते हैं उसमें कॉफी के बीज से। अब चलते हैं वेजिटेबल, सब्जियां। क्या? सब्जियां। तो सब्जियों से जो प्राप्त है वो क्या क्या प्राप्त है? जैसे कि जड़ों से प्राप्त होने वाली, यानी जड़ों से कौन कौन सी सब्जियां प्राप्त होती है? पहला आता है गाजर। क्या है? गाजर। तो गाजर का वैज्ञानिक नाम क्या है? डोकस कैरोटा। ये मैंने ऊपर ट्रिक्स में बता दिया है। गाजर का वैज्ञानिक नाम डोकस कैरोटा। डोकस कैरोटा किसका वैज्ञानिक नाम है? गाजर का। और गाजर में सबसे ज्यादा क्या पाई जाती है? कैरोटीन। क्या पाई जाती है? कैरोटीन। कैरोटा किससे बना है? कैरोटीन से बना है। जो आपका कैरोटा बना है वो किससे बना है? कैरोटीन से बना है। अब चलते हैं आगे।
मूली, मूली का मैंने वैज्ञानिक नाम बता दिया था। मूली का वैज्ञानिक नाम क्या है? रेपेनस सेटाइवस। क्या है वैज्ञानिक नाम इसका? रेपेनस सेटाइवस। अब चलते हैं आगे। ये सारी मैंने ऊपर ट्रिक बता रखी है, मैं आपको बता दूं ट्रिक। ये सब्जियों की मैंने जो ट्रिक बताई थी वो रही आपकी, ये रही सब्जियां। ये सब्जियों की ट्रिक थी, क्या थी? गा कस के मूल नस में शक्कर आई, यानी गा यानी गाजर, गाजर का वैज्ञानिक नाम था डोकस कैरोटा, के मूल, मूल यानी मूली, मूली का वैज्ञानिक नाम यानी रेपेनस सेटाइवस। फिर शक्कर आई, शक्करकंद का वैज्ञानिक नाम आइपोमिया बटा रस। ये फिर है सलजम, सलजम का वैज्ञानिक नाम क्या था? ब्रेसिपा, ब्रेसिका रापा। तो ये आपकी थी सब्जियों की। अब चलते हैं आगे। चलो दोस्तों आगे आ जाते हैं हम। सलजम के बाद सीधा प्राप्त होते हैं पर्ण से प्राप्त होने वाली सब्जियां, यानी पत्ते से प्राप्त होने वाली। पहला आ जाता है पालक। क्या है? पालक मेथी अथवा खाओ रतौंधी को दूर भगाओ। विटामिन ए सबसे ज्यादा क्या होता है? विटामिन ए की प्राप्ति का स्रोत पालक। पालक में क्या होता है? विटामिन ए होता है। जिसने विटामिन के बारे में पढ़ा होगा उसको पता होगा। अब चलते हैं आगे। तो पालक का वैज्ञानिक नाम है स्पाइनेशिया ओलेरेशिया। कौन सा रेशिया? ओलेरेशिया पालक का वैज्ञानिक नाम है। तो साथ में पढ़ते भी रहिए, लिखते भी रहिए। आगे चलते हैं मेथी। तो पालक मेथी अथवा खाओ, तो मेथी के अंदर भी विटामिन ए होगा, ये तो सीधी बात है। तो मेथी का वैज्ञानिक नाम है टाइगोनेला। कौन सा नेला? टाइगोनेला ये फोइन मग्रिकम, ट्राइगोनेला फोइन मग्रिकम, ये इसका वैज्ञानिक नाम है मेथी का। आप लिखते भी रहे, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। उससे पहले ये पूरा वीडियो देखे, वीडियो के बाद बताऊंगा कि पीडीएफ कैसे प्राप्त करोगे। अब चलते हैं आगे। अगला आ रहा है आपके स्तंभ से प्राप्त होने वाले आलू। पहला क्या है? आलू। आलू खाते हो ना, जानते हो आलू? आलू, आलू का वैज्ञानिक नाम क्या है? ये सबसे पहले ये है कि आलू किस कुल से है, तो आलू है सोनेले, ये सोन, ये जो आपका कुल है सोलेनम, तो सोलेनम कुल का है आलू। और आलू का वैज्ञानिक नाम है सोलेनम ट्यूबरोसम, सोलेनम ट्यूबरोसम, ये इसका वैज्ञानिक नाम है आलू का। अब चलते हैं अरबी। अरबी तो आप जानते होंगे, अरबी की सब्जी बनती है, ये भी स्तंभ से प्राप्त होती है, ठीक है। स्तंभ तने से प्राप्त होने वाली सब्जियां पूछ सकते हैं, एग्जाम में आ सकता है कि पर्ण से प्राप्त होने वाली निम्न से कौन सी सब्जी है, स्तंभ से प्राप्त होने वाली निम्न से कौन सी सब्जी है, तो आपको आंसर बताना है। तो ये क्या है? स्तंभ से प्राप्त होने वाली सब्जी है अरबी, ना कि मूल जड़ से। ये स्तंभ दे रखा है, जबकि जड़ का ऊपर दे रखा था, जड़ से गाजर थी, ये अरबी है, किससे प्राप्त होगी? स्तंभ से। अब चलते हैं, अरबी का वैज्ञानिक नाम क्या है? कोलोकेशिया एस्कुलेंटा। कौन सा लेंटा? Colocasia esculenta, Colocasia esculenta, Colocasia esculenta किसका वैज्ञानिक नाम है? अरबी का वैज्ञानिक नाम है। वापस मेरे साथ बोलो, कोलोकेशिया एस्कुलेंटा, कोलोकेशिया एस्कुलेंटा, बोलो, हो जाएगा आराम से याद होगा, क्यों नहीं? वैज्ञानिक नाम है, याद करने पड़ेंगे आपको, क्योंकि एग्जाम में पूछ लेते हैं। आगे चलते हैं, अब है पुष्प क्रम से प्राप्त होने वाली सब्जियां कौन कौन सी है? पुष्प क्रम यानी फूल से प्राप्त होने वाली। पुष्प क्रम क्या है? फूल से। हाँ, फूल में आपको याद आ जाएगा फूल गोभी, खाते हो ना सभी, देखी होगी सभी ने फूल गोभी। तो फूल गोभी का वैज्ञानिक नाम क्या है? ब्रेसिका ओलेरेशिया। कौन सा रेशिया? और मैंने एक और बताया था ये शकरकंद का, ब्रेसिका रापा। तो यहाँ पर ब्रेसिका रापा और ये देखो ब्रेसिका दोनों सेम है। तो इसके फूल गोभी में क्या है? ब्रेसिका ओलेरेशिया। किसका वैज्ञानिक नाम है? फूल गोभी का वैज्ञानिक नाम है। क्या नाम है? Brassica oleracea, Brassica oleracea. वापस दोहराओ, आप वापस लिखो और दोहराओ, अपने आप याद होगा वैज्ञानिक नाम। फूल गोभी का वैज्ञानिक नाम ब्रेसिका ओलेरेशिया, ब्रेसिका ओलेरेशिया। और किस कुल के हैं ये? ब्रोटाइटिस कुल के हैं। कौन है? फूल गोभी। तो फूल गोभी किस कुल की है ये? बोटाइरिस, बोटाइटिस कुल की। ठीक है, अब चलते हैं फल से प्राप्त होने वाले। तो फल से प्राप्त होने यानी ये फल के अंदर आती है, ऐसी कुछ ऐसी सब्जियां है जो फल से प्राप्त होती है, यानी फलों के अंदर गिनी जाती है। तो कौन सी है बात करते हैं। पहले आ रही है आपकी टमाटर, खाते हो ना? टमाटर में कौन सा ये वर्णक होता है? लाइकोपीन। तो ये लाइकोपीन है, इसीलिए इसका वैज्ञानिक नाम भी क्या आ रहा है? लाइकोपर्सिकॉन एल एल्कुलेंटम। लाइकोपर्सिकॉन एल्कुलेंटम किसका वैज्ञानिक नाम है? टमाटर का। और इसमें कौन सा वर्णक होता है? लाइकोपीन। लाइकोपीन वर्णक किसमें होता है? टमाटर में होता है। इसी वजह से इसका रंग लाल होता है। किस वर्ण के कारण? लाइकोपीन वर्णक के कारण। इसीलिए इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? लाइकोपर्सिकॉन एनकुलेंटम। एक बार वापस दोहराए, लाइकोपर्सिकॉन एनकुलेंटम, लाइकोपर्सिकॉन एनकुलेंटम। हो जाएगा याद? चलो आगे दोस्तों, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो मैं और कुछ नहीं चाहता कि आप अपना ये वीडियो अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाए और साथ ही जो बेल आइकन का बटन है वो जरूर दबाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। चल रहे हैं आगे। अब है बैंगन। ये सारे किसमें आ रहे हैं? ये जो जो जितनी भी सब्जी आई है फल के अंदर आ रही है, ठीक है। बैंगन, तो बैंगन भी किस कुल में आती है? सोलेनम कुल में आती है। जबकि आलू था, हमने ऊपर पढ़ा आलू, तो वो भी सोलेनम कुल का था। तो बैंगन का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? सोलेनम सोने सोलेनम मेलोन्जिया, सोलेनम मेलोनजिना, सॉरी सोलेनम मेलोन, ये मेलोनजिना किसका वैज्ञानिक नाम है? बैंगन का वैज्ञानिक नाम है। किसका वैज्ञानिक नाम है? बैंगन का। अब चलते हैं भिंडी। सभी खाते होंगे, लगभग सबकी फेवरेट होती है अधिक अधिकतर की, के बुनी हुई भिंडी खाए। तो चलो भिंडी का वैज्ञानिक नाम क्या है? एबल मास्कस एस्कुलेंटस। क्या है वैज्ञानिक नाम? एबल मास्कस एस्कुलेंटस। साथ में दोहराते रहे, मेरे ऐसे पढ़ाने से कुछ नहीं होगा, क्योंकि हजारों नाम मिल जाएंगे आपको वैज्ञानिक के, हर हर साइड पे मिल जाएंगे। मेरे पढ़ाने का उद्देश्य ये है कि आपको याद भी होना चाहिए। अगर कोई याद ना करवाए तो वो पढ़ाने वाला किस काम का। तो साथ में बोलते रहे एलम मास्कस एस्कुलेंटस, बोलिए एलम मास्कस एस्कुलेंटस। अब चलते हैं आगे। गंवार फली सब खाते होंगे और काफी महंगी भी आती होगी अभी तो, शायद कहीं को मिलती अभी तो मिल भी नहीं रहे, नहीं होगी। तो चलो गंवार फली, गंवार फली का वैज्ञानिक नाम है साइमोपिस, साइमोसिप, सॉरी, साइमो, साइमोप्सिस टेटागोनोलोबा, साइनोप्सिस, साइनोप्सिस टेटागोनोलोबा, साइनोप्सिस टेटागोनोलोबा किसका वैज्ञानिक नाम है? गंवार फली का। दोस्तों वैज्ञानिक नाम है ये कड़ी मतलब काफी मुश्किल से याद होता है। डेली एक रूटीन बनाए जिससे आसानी से याद होंगे। आप एक साथ में आप या तो अपने दीवार के सामने इनको रख सकते हैं, क्योंकि साइंस के अंदर मैंने जो ये वैज्ञानिक नाम लिखा है ये इंपॉर्टेंट है, लगभग हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप चाहे मिलान कर लेना और देख लेना कि जो मैंने पढ़ाए हैं, ये जो, जो मैं बता रहा हूँ वो मिलेंगे जरूर। आप चलते हैं फल की ओर। देखो फल की तो मैंने बहुत ही तगड़ी ट्रिक बताई है, आपको पता होगा कि फल की जबरदस्त पोएम के साथ मैंने ट्रिक बताई थी। चलते हैं ऊपर की ओर। मैंने बताया था आपको ट्रिक कल जो पिछली क्लास थी उसमें। देखो फल की क्या था कि केला खा के म्यूजियम गया, तो केला का वैज्ञानिक नाम क्या था? ये आ गया आपका म्यूजा पेराडिसिएका। म्यूजा पेराडिसिएका किसका वैज्ञानिक नाम है? केले का है। केला खा के कहाँ गया? म्यूजियम गया। ऐसा कौन सा फल है जिसका तना नहीं होता है? वेरी गुड, कौन सा है? केला, बनाना। फिर संतरा खा के सिटक गया। संतरा खाने के बाद आदमी क्या हो जाता है? सिटक जाता है। तो संतरे का वैज्ञानिक नाम सिटस, सिटस गया मतलब सिटस रेटिकुलेरा, सिटस रेटिकुलेरा, यह हो गया आपका वैज्ञानिक नाम। फिर है आगे, आगे आ रहा है अमरूद। क्या आ रहा है? अमरूद। तो अमरूद, अमरूद क्या हुआ? अमरूद ले, अमरूद सिडनी से लाया। अमरूद कहाँ से लेकर आया? मुझे अच्छे लगे इसलिए मैं सिडनी से लेकर आया। तो ये हो जाएगा सीडियम गुआजावा। सीडियम गुआजावा किसका वैज्ञानिक नाम है? सीडियम गुआजावा अमरूद का वैज्ञानिक नाम है। फिर है पपीता। तो के पपीता केरी पपैया को खिलाया। जो पपीता केरी किसको खिलाया? पपैया को खिलाया। तो पपीता का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? केरी, केरी का पपैया, केरी का पपैया। तो ये इसका वैज्ञानिक नाम है। किसका है? पपीता का वैज्ञानिक नाम है। बार बार दोहराते रहे, अपने आप आपके मुंह पर आ जाएगा। फिर सीता की एन मौसा, कैसी मौसा? सीता की एन मौसा आम मजे से खाया। तो सीताफल जानते हो? सीताफल, तो सीताफल का वैज्ञानिक नाम क्या है? एनोना एक्वे मौसा, एनोना एक्वे मौसा। और आम मजे से खाया तो आम का वैज्ञानिक नाम लगभग सभी जानते हो, छोटे से छोटा बच्चा भी जानता होगा कि मैजीफेरा इंडिका। तो चलते हैं आगे की ओर। कहा थे? अगर आपको आनंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि एक अब चलते हैं आगे औषधीय पादप। तो औषधीय पादप कौन से होते हैं? जो मेडिसिन पादप होते हैं, जो कि हमारे दैनिक जीवन में हमारी रसोई घर में मिल जाएंगे आपको। जैसे हल्दी है, अजवाइन है, अदरक है, लहसुन है, ये सारे क्या है? औषधीय पादप है, जो हम कभी कभार बीच में लेते हैं। नहीं, इससे हमारा पेट ठीक हो जाएगा, अजवाइन खाने से पेट ठीक हो जाएगा, हल्दी पीने से, हल्दी का दूध पीने से शरीर तंदुरुस्त रहता है। क्यों, आप भी पीते हो? चलो आगे।
हल्दी, तो हल्दी का वैज्ञानिक नाम है कुरकुमा लोंगा। कुरकुमा लोंगा किसका वैज्ञानिक नाम है? हल्दी का। एक बार वापस दोहराओ, कुरकुमा लोंगा किसका वैज्ञानिक नाम है? हल्दी का। तो हल्दी का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा कुरकुमा लोंगा, कुरकुमा लोंगा। फिर अदरक, तो ये सारे स्तंभ से प्राप्त होते हैं, ध्यान रखना स्तंभ। और ये क्या है? सभी औषधीय पादप है। ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं ऐसा पढ़ा रहा हूं ऐसा कैसा एग्जाम में आएगा। ऐसा पूछ लेगा कि स्तंभ से निम्न में से स्तंभ से प्राप्त होने वाला वाला पादप है, दे देगा आपको चार ऑप्शन, हल्दी, पालक, मेथी, तो ये दे देगा। तो फिर क्या करोगे? तो ये सारे याद होने चाहिए। फिर अदरक, तो अदरक का वैज्ञानिक नाम है जिंजीबर, जिनावर, कहने अदरक आइले जिनावर अजाला, तो वही है अदरक। तो अदरक का वैज्ञानिक नाम क्या है? जिंजीबर आफिसिनेल। जिंजीबर आफिसिनेल किसका वैज्ञानिक नाम है? अदरक का वैज्ञानिक नाम है। क्या है? जिंजीबर आफिसिनेल, जिंजीबर आफिसिनेल। वापस दोहराए, अदरक का वैज्ञानिक नाम जिंजीबर आफिसिनेल और हल्दी का कुरकुमा लोंगा। किसका? कुरकुमा लोंगा किसका वैज्ञानिक नाम है? ये आपके है हल्दी का वैज्ञानिक नाम। अब चलते हैं आगे, आगे आ रहा है लहसुन। तो लहसुन का वैज्ञानिक नाम है एलियम सेटाइवम। बहुत आसानी से या नाम याद होने वाला है कि लहसुन का वैज्ञानिक नाम क्या है? एलियम सेटाइवम। तो एलियम सेपा भी था, प्याज का वैज्ञानिक नाम एलियम सेपा है, तो साथ ही इसका भी ध्यान रखिएगा, लहसुन का है एलियम सेटाइवम और एलियम सेपा प्याज का वैज्ञानिक नाम है। ये लिख नहीं रखा है, साथ में आप याद करते रहिएगा। फिर ये, ये गूगल, इसका पता नहीं ये क्या होता है, परंतु इसका वैज्ञानिक नाम दे रखा है कोमीफोरा वाइटाई। कोमीफोरा वाइटाई किसका वैज्ञानिक नाम है? ये गूगल का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। गूगल, वो ये कुछ पादप है गूगल, ऐसा नहीं है आप जो क्रोम वाला गूगल चलाते हो वो गूगल नहीं है। आप कह दोगे नहीं सर वो गूगल हो सकता है, नहीं, ये एक पादप है जिसका वैज्ञानिक नाम है कोमीफोरा वाइटाई। अब चलते हैं मूल से प्राप्त होने वाला। तो मूल से प्राप्त यानी मूल जड़ों से प्राप्त होने वाला है, जैसे स्पर्श गंधा, जानते हो ना स्पर्श गंधा, रजनीगंधा नहीं स्पर्श गंधा। अब स्पर्श गंधा का जो वैज्ञानिक नाम है वो है राउ राउल्फिया स्पेंटाइना, राउल्फिया स्पेंटाइना, राउल्फिया स्पेंटाइना, राउल्फिया स्पेंटाइना। बार बार दोहराओ, किसका वैज्ञानिक नाम है? स्पर्श गंधा का, राउल राउल्फिया स्पेंटाइना, राउल्फिया स्पेंटाइना। अब चलते हैं आगे, सफेद मूसली, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? क्लोरोफाइटम ट्यूब्रोसम। क्लोरोफाइटम ट्यूब्रोसम किसका वैज्ञानिक नाम है? सफेद मूसली का वैज्ञानिक नाम क्या है? क्लोरोफाइटम ट्यूब्रो ट्यूब्रोसम, क्लोरोफाइटम ट्यूब्रोसम। मुझे पता है बड़ी मुश्किल से याद होते हैं, परंतु आप दो तीन बार इनको दोहराओ आराम से याद हो जाएगा। अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो इसकी पूरी पूरी सारणी मिल जाएगी, परंतु आपको याद नहीं होंगे। तो इसके लिए एक ही उपाय है कि आप बार बार इन्हें पढ़ते रहे। अब है अश्वगंधा। अश्वगंधा मस्त रहे जो बंदा खाओ अश्वगंधा, ठीक है। तो ऐसे इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? विथानिया सोमनीफेरा। कौन सा फेरा? सोमनीफेरा। अभी तो फेरे बड़े मुश्किल से हो रहे होंगे और कुछ कुछ चुपके चुपके लॉकडाउन में फेरे कर भी रहे होंगे, तो वो बात नहीं है। अश्वगंधा, तो अश्वगंधा का वैज्ञानिक नाम क्या हो जाएगा? विथानिया सोमनीफेरा। किसका वैज्ञानिक नाम है? अश्वगंधा का। एक बार वापस देख ले, विथानिया सोमनीफेरा किसका वैज्ञानिक नाम है? अश्वगंधा, अश्वगंधा। फिर छाल से प्राप्त होने वाले, छाल से तो पहला आता है कुनेन। क्या आ रहा है? कुनेन। तो कुनेन क्या है, किससे प्राप्त होती है? छाल से प्राप्त होती है। साथ में आप दोनों को संबंध बनाते रहे कि कुनेन किससे प्राप्त होती है? साथ से प्राप्त होती है, छाल से प्राप्त होती है। एग्जाम में ऐसा आ सकता है कि कुनेन किससे प्राप्त होती है? आ जाएगा स्तंभ से प्राप्त होती है, मूलदर से प्राप्त होती है, छाल से प्राप्त होती है। आपके वहां पर तित्र बोल जाएंगे कि नहीं ये तो हमने कहीं पढ़ा ही नहीं। नहीं, ये भी आपको याद करते हुए चलना है कि कुनैन छाल से प्राप्त होती है। इसका वैज्ञानिक नाम है सिनकोना आफिसिनेलिस। सिनकोना, सिनकोना, सिनकोना आफिसिनेलिस, ये किसका वैज्ञानिक नाम है? कुनैन का वैज्ञानिक नाम है। बड़े ही आसान शब्दों में आपको समझा रहा हूं ये, और समझते रहिएगा, ठीक है। अच्छा लगे तो लाइक तो करना ही है, और बाकी आप जाने। अर्जुन, ये अर्जुन भी एक पादप है जो कि छाल से प्राप्त होता है। अर्जुन किसी बंदे का नाम भी हो सकता है, परंतु यहाँ पर ये पादप है, ऐसा ना सोचे कि नहीं कि अर्जुन ऐसे कैसे हो गया, ठीक है। तो इसका वैज्ञानिक नाम है टर्मिनेलिया अर्जुना। अर्जुन से देखो पीछे इसका तो आराम से याद हो जाएगा, थोड़ा साइकोलॉजी ये लगाने की जरूरत है कि पीछे अर्जुन आ रहा है तो अर्जुन का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा टर्मिनेला, टर्मिनेलिया अर्जुना। अब आ रहा है पर्ण से प्राप्त होने वाले, किससे? पर्ण से। तो पर्ण से प्राप्त होने वाला पहला आ रहा है गंवार पाटा। जानते हो ना कि चेहरे की सुंदरता बढ़ाने के लिए गंवार पाटा लगाए, तो गंवार पाटे का जो क्रीम लगाते हैं ना, क्रीम आती है फेस वॉश, तो ये सारे उसमें गंवार पाटा होता है। तो गंवार पाटे का वैज्ञानिक नाम है, ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये पूछते हैं अधिकतर एग्जाम में आता है कि एलो, वैसे तो सारे इंपॉर्टेंट ही है जो ऊपर बताया, क्योंकि मैंने मेन मेन ये सारे के सारे टेंथ की बुक से लिए हैं मैंने, और टेंथ की बुक के बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाता है, क्योंकि लगभग टेंथ बैच तक के आपके कंपटीशन में पूछते हैं, तो इसलिए मैंने पूरी टेंथ क्लास ही तक क्या ही लिया है। अब चलते हैं आगे। तो गंवार पाटे का वैज्ञानिक नाम है एलोम वेरा। एलोवेरा नाम सुना होगा, एलोवेरा, तो इस, इसका वैज्ञानिक नाम आप याद रख लेना, एलोवेरा, ठीक है। अब चलो तुलसी, हर घर में तुलसी होती है, सबसे ज्यादा ऑक्सीजन देने वाली भी तुलसी है, इसलिए तुलसी घर में रखनी चाहिए। और लगभग सभी सभी ये क्या करती है कि एक तरह से हमारे शरीर में एंटीबॉडी का काम करती है तुलसी, क्योंकि ये अनेक बीमारियों की दवा है। कौन है? तुलसी। तो तुलसी का वैज्ञानिक नाम क्या है? तभी तो हमारे भारतीय संस्कृति में तुलसी का विवाह भी विवाह भी करवाया जाता है। कहते हैं कि जिस घर में तुलसी होती है उसमें भगवान बसते हैं। तो ये ऐसा क्यों है? वैज्ञानिक कारण यही है कि इस, ये शुद्ध ऑक्सीजन देती है, जिससे वातावरण शुद्ध रहता है। साथ ही ये दवाइयों में भी काफी, लगभग काफी दवाइयां तुलसी से बनती है। तो तुलसी का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा ओशियम।
सेनकटम, ओसियम सेनकटम, ओसी सॉरी ओसीमम, ओसीमम सेनकटम, ओसीमम सेनकटम। कौन सी कटम? सेनकटम। और कौन सा मम? ओसीमम। और किसका वैज्ञानिक नाम है? तुलसी का वैज्ञानिक नाम। अब आगे आ रहा है ब्राह्मी। ब्राह्मी का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा सेंटेला एशियाटिका। सेंटेला एशियाटिका किसका वैज्ञानिक नाम है? ब्राह्मी। यह भी एक प्रकार का पादप है जिसका वैज्ञानिक नाम क्या है? सेंटेला एशियाटिका। अब चलते हैं फल से प्राप्त होने वाले। तो फल से प्राप्त होने वाले अफीम। अफीम का वैज्ञानिक नाम क्या है? पेपेवर सोमनीफेरम। आसानी से याद हो जाएगा अफीम। अगर कोई पकड़ा जाता है तो उसको सीधी जेल होती है। ये मादक पदार्थ है और साथ ही दवाइयों के अंदर भी यूज लिया जाता है। तो ध्यान रखना, अफीम का प्रयोग अधिकतर दवाइयों में किया जाता है। ऐसे आप अफीम यूज नहीं कर सकते हो, अगर पकड़े गए तो सीधे जेल जाओगे। तो अफीम का वैज्ञानिक नाम क्या है? पेपेवर सोमनीफेरम। क्या है? पेपेवर सोमनीफेरम। फिर आंवला, लगभग गर्मियों में तो आंवला चाहिए कि कैश किंग लगाओ, नहीं वो कैश आता ना, कैश किंग बालों वाला, तो बालों से बना तो ये बालों यानी ये बालों को मजबूती प्रदान करता है आंवला, और साथ में विटामिन सी का स्रोत है। किसका स्रोत है? विटामिन सी का स्रोत है। तो आंवले का वैज्ञानिक नाम है अम्बलिका। कौन सी लिका? अंबिका, माँ अम्बे। माँ अम्बे के जब हम दर्शन करने गए तो आंवला खाकर गए, तो अम्ब अम्बलिका, आंवले का वैज्ञानिक नाम है अम्बलिका ओफिसिनेलिस। अम्बलिका ओफिसिनेलिस किसका वैज्ञानिक नाम है? आंवले का वैज्ञानिक नाम है। किसका वैज्ञानिक नाम है? आंवले का वैज्ञानिक नाम है। फिर फिर दोस्तों चले आते हैं हम रेशे उत्पादन पौधे की ओर। किसके उत्पादन पौधे की ओर? रेशे उत्पादन पौधे, ठीक है। तो पहला आ रहा है जूट। लगभग आपने जूट तो आप जानते होंगे जूट कैसा होता है, रेशेदार जूट, ठीक है। तो इसका वैज्ञानिक नाम है Corchorus capsularis. Corchorus capsularis, Corchorus capsularis किसका वैज्ञानिक नाम है? अरे जूट का वैज्ञानिक नाम है रे। किसका वैज्ञानिक नाम है? जूट का वैज्ञानिक नाम। वो जूट वाला नहीं, ये जूट अलग है। आप सोच रहे होंगे जूट बोलने वाला जूट, ये जूट नहीं। इसका वैज्ञानिक नाम है कोरकोरस कैप्सुलेरिस। फिर है कपास, सफेद सोना कहते हैं, ठीक है। अधिकतर रजाई वगैरह इसी से बनती है, सफेद सोना कपास। तो कपास का वैज्ञानिक नाम है गोपीशियम जातिया। के जो गोपीशियम की जातियां थी वो कपास बेचती थी। ऐसे ये तो याद रखने की ट्रिक है, ऐसा नहीं आप मान लो कि गोपीशियम की जातियां वास्तव में बेचती थी। कुछ ऐसे तरीके होते हैं जिससे आसानी से याद हो जाता है। तो वही है कि जो गोपीशियम जो गोपीशियम जातियां थी वो कपास बेचती थी, कपास रुई बोलते हैं जिसे, ठीक है। अब है सनई। सनई का वैज्ञानिक नाम है, सनई पता नहीं होता क्या है, परंतु आप इसका वैज्ञानिक नाम याद कर ले, क्रोटोलेरिया जुन्सिया। कौन सा जुन्सिया?
क्या हमने सीने पे गोली खाई इसलिए जुलसिया, तो ये हो जाएगा सनई क्रोटोलेरिया जुनसिया। ये मैं तरीके बता रहा हूँ कि आप किसी भी टॉपिक को इस हिसाब से आसानी से याद कर सकते हैं। क्या है, अधिकतर क्या करते हैं कि ट्रिक ट्रिक ढूंढते हैं कि नहीं कोई ट्रिक मिल जाए। अरे अगर आप सारे क्वेश्चन की ट्रिक ढूंढोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। ऐसे कुछ सबसे जुड़ते हुए याद करो कि आसानी से याद हो जाए। जैसे कि नारियल, तो नारियल का वैज्ञानिक नाम क्या है? नारियल कोकोनट है, तो कोकोनट से याद हो जाएगा कोकस म्यूसीफेरा। तो कोकस म्यूसीफेरा किसका वैज्ञानिक नाम है? नारियल का। अब देखो एग्जाम में आपको क्या करना है कि अधिकतर आपको वैज्ञानिक नाम याद नहीं रहते हैं, तो आपको इंग्लिश मीनिंग याद रहेगी तो आराम से आप वैज्ञानिक नाम याद निकाल सकते हो। जैसे कि नारियल को क्या बोलते हैं? कोकोनट। तो कोकोनट से देखो सब क्या आ रहा है, कोकस, तो कोकस से लगभग कोकोनट से मिलता जुलता शब्द है ना, तो आराम से याद रखो आप माइंड में कि नहीं हाँ ये हो जाएगा। तो ये हो गया आपके। फिर चलते हैं आज के लिए काफी है और करें, चलो ये ये कर लेते थोड़ा इमारती काष्ठ। तो इमारती काष्ठ के बारे में, काष्ठ लकड़ी, ठीक है। सागवान, सागवान जानते होंगे, सागवान की लकड़ियां। तो सागवान का वैज्ञानिक नाम क्या है? टेक्टोना गंड्रिक, टेक्टोना गंड्रिक। ये किसका वैज्ञानिक नाम है? सागवान का वैज्ञानिक नाम है टेक्टोना गंड्रिक। आगे चलते हैं साल, साल का वैज्ञानिक नाम है सोरिया रोबस्टा, ठीक है। एक, एक दो बार आप दोहराते रहे। फिर ये शीशम की लकड़ी, तो यानी शीशम, शीशम का वैज्ञानिक नाम है डेल, डेलबरिया, डेल, डेल्बजिया सिसु, डेल्बजिया सिसु। देखो शीशम से सीसु, तो लास्ट वाले लगभग जो मिलते हुए शब्द होते हैं ना, उनसे आप याद रख लिया करो, आराम से याद हो जाएगा। मैं भी जानता हूँ कि आप वैज्ञानिक नाम को पूरा याद नहीं कर सकते हैं, तो इसीलिए यह तरीका अपनाना जरूरी है। फिर रोहिड़ा, राजस्थान का पुष्प है रोहिड़ा, मारवाड़ का सागवान कहते हैं इसको। और ये आप याद कर ले, अगर आप राजस्थान की कोई वैकेंसी की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए काफी फायदेमंद होगा, क्योंकि इसका वैज्ञानिक नाम पूछते हैं, रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम पूछते हैं, इसको मारवाड़ का सागवान भी कहते हैं, और इसका वैज्ञानिक नाम है टेकोमेला एंडुलेटा। कौन सा लेका लेटा? टेकोमेला एंडुलेटा। आराम से याद करते रहो, टेकोमेला एंडुलेटा, टेकोमेला एंडुलेटा, आराम से याद हो जाएगा। रोहिड़ा, अरे रो मत वरना टेक दूंगा, तो क्या टेक दोगे? टेकोमेला एंडुलेटा, रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम, ठीक है। आगे चलो खेजड़ी, तो खेजड़ी राज्य वृक्ष है, ये सभी को पता है, और ये भी पूछते हैं, इंपॉर्टेंट है। इसका वैज्ञानिक नाम है प्रोसोपिस सिनेरिया। कौन सा? प्रोसोपिस सिनेरिया। किसका वैज्ञानिक नाम है? खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम है, खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम प्रोसोपिस सिनेरिया। और देवदार का जो वृक्ष है उसका वैज्ञानिक नाम है सीडस देवदारा, सीडस देवदारा। चलो दोस्तों आज के लिए ये आधे घंटे की क्लास है। अगर आप इस वीडियो को शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाओगे तो मुझमें और थोड़ा मनोबल आएगा कि नहीं वास्तव हम थोड़ा अच्छा पढ़ा रहे हैं, वरना ऐसे लगेगा कि नहीं कोई मतलब ही नहीं है। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि मैं अगला वीडियो लेकर आऊं या नहीं लेकर आऊं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके बताएं कि सर आप एक अगला वीडियो और लेकर आए। ऐसे कि ऐसे मैं साइंस के लगभग जितने भी टॉपिक है वो करवाऊंगा और उसी हिसाब से करवाऊंगा। और फिर आप कहोगे तो मैं आपके सामने आकर भी बता दूंगा कि नहीं, मेरे चेहरे के साथ भी बताता रहूंगा, साइड में मेरा चेहरा भी चलता रहेगा। और आप चाहते हैं कि ऐसे पढ़ा है तो ऐसे भी चलता रहेगा। ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप अगर मनोबल बढ़ाओगे तभी तो हम बढ़ पाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, लड़ते रहिए, बढ़ते रहिए और यही जुनून अपने आप में रखे कि नहीं हम एक दिन लक्ष्य को अवश्य प्राप्त करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.